सक्सेस की कैसी गैरंटी सीकोल की सक्सेस गैरंटीड कितने सालों का है इंतजार यू तो हमने ऐसी बहुत सारे फिल्में देखी है जो आजकल बड़े परदे पर धूम मचा रही है चाहे वो बॉलिवुड की कोई ऐसे फिल्म हो जिससे दर्शक बहुत ज्यादा पसंद करने लग गए है या फिर साउथ इंडिया के फिल्म लेकिन अगर कोई फिल्म फैंस को पसंद आती है इसका मतलब है कि वो फिल्म आगे बढ़ती यानि की उस फिल्म की कहानी को आगे भी बढ़ाए जाएगा इसकी वज़ा है क्योंकि फैन्स भी अब ऐसे फिल्म में देखना पसंद कर रही है जिनमें वो अपनी और अपने साथ फिल्म देखने वालों के साथ एक ऐसा एक्सपिरियंस करे जो कि उन्हें इस फिल्म के सीक्वल को देखने के लिए मोटिवेट करे एक्सांपल के तोर पर ले लिजी हाल ही में आई फिल्म केजियफ की जब इस फिल्म का पहला हिस्सा रिलीज हुआ था तो उसका फैन बेस ये जानता था कि इनकी कहानी आगे भी बढ़ेगी जो पहली फिल्म और सीक्वल के बीच का समय था उसमें इस फ्रेंचाइजी को लोगों ने और भी ज्यादा प्रमोट किया जिसकी वज़ो से फिल्म के सीक्वल के लिए इतनी ज्यादा भीड हुई कि वो फिल्म हिट हो गई इसकी वज़ो से फिल्म के फैंस ने भी इतना ज्यादा इंदायर किया क्योंकि जब फिल्म रिलीज हुई तो फिल्म ने धंमा केदार कमाई की कुछ ऐसा ही होने वाला है पैन इंजा फिल्म ट्रिपल Term के साथ पहले फिल्म के रिलीज के साथ इस फिल्म को बहुत ज्यादा प्यार मिला और अब इस फिल्म के और इस फिल्म के सीकुल के बीच के समय में ये बात है कि फैंस और भी ज्यादा इस फिल्म के लिए एक्साइटर है यानि कि goddamnR का sequel धमाकेदार कमाई करेगा ये बात तो पक्की है और करे भी क्योंना क्योंकि इस film की धमधार कहानी है सबका दिल और दिमाग अपना लिया है अब बात करे इस film के sequel की तो और इसको कब release किया जा सकता है तो बागी filmों को देख कर ये कहा जा रहा है कि फिल्म के सीक्वल को बनाने में और शूट करने में कम से कम एक साल का समय लेगेगा यानि कि ये फिल्म हमें 2024 से पहले तो रिनीज होते नहीं दिखेंगी लेकिन तब तक इसका फैन बेज भी इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि इस फिल्म के सीक्वल का इंतजार सब करते रहेंगे और फिल्म की सक्सेस गैरेंटीड है तो अब इंतजार है इस फिल्म के सीक्वल का आपको बता दे कि ट्रिपल आर फिल्म को काफी बड़े लेवल पर बनाया गया था तो जाहर सी बात है कि इस फिल्म के तीसरे हिस्से को और भी ग्रान लेवल पर बनाया जाएगा इस फिल्म के लिए लोगों के बीच भारी एकसाइटमेंट और जोश देखने को मिल रहा है अब ये फिल्म जब भी थियर्टर्स में आएगी क्या धमाका होगा ये तो फिल्म के रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा अब हम तो इस फिल्म को देखने के लिए काफी एकसाइटर है और आप बताएए हमें कमेंट सेक्शन में अब इसी के साथ मैं लेती हूँ आप सबी से इजाज़त तब तक आप हमारी इस वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले और ऐसी ही फिल्मों की चटपड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें